हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एक्जाम एलप 11 अक्टूबर 2020 को हिमांचल प्रदेश स्टेट कोपरिटिव बैंक में एसिस्टेंट मनिजर की 28 वाकेंसिस को भरने के लिए इसका रिटन एक्जामिनेशन कंड़क्ट करवाय गया है और अब लोग सेवा आयोग शिमला के द्वारा इस एक्जामिनेशन के लिए ओफिशल अंसर की जारी की गया है आप यदि इस examination पर appear हुए हो तो आप directly लोग सेवा आयोग शिमला की official website में विजिट करके इस examination के लिए full answer की download कर सकते हो इसके लावा इस video में discuss करने वाले हैं इस examination के 20 series के question paper को और यहाँ पर total 144 question पूछे गए थे इसमें reasoning section, math section, english section और gk section से question पूछे गए थे और इस video में cover करने वाले हैं जी के section में पूछेगे सभी question को इसके अलावा यदि आप reasoning section, math section और english section के question को देखना चाते हो तो आप directly visit कर सकते हो exam health के official facebook page पर और इस page का link दिया गया है इस video के description box में और उस page पर आपको मिल जाएगा इस examination के 20 series के question paper के pdf का link आप उस link पर क्लिक करके full question paper को watch कर सकते हो और देख सकते हो reasoning section, math section और english section में किस प्रकार से question पूछेगे हैं और right answer आप देख सकते हो official answer की से official answer की आपको मिल जाएगी लोग सेवा अयोग शिमला की official website से जी के section में इस examination में banking से related question पूछे गए थे और current affair से related question पूछे गए थे इसके अलावा हिमाचल प्रदीश जनन ओलियस से भी यहां पर question पूछे गए हैं और जी के section में पहला question है भारत में SEZ में खोला गया bank किस शिरिणी में आता है इस question का right answer है option B offshore banking में next question है निमलिक्त में से कौन RBI की भूमिका नहीं है इस question का right answer है option B public से deposit सविकार करना next question है भारत में mutual fund को किसके द्वारा वी नियमित किया जाता है इस question का right answer है option B से भी द्वारा next है किसी देश की ग्रेलू वी नियम दर में भृद्धी से उसके आयात और नर्यात पर क्या असर पड़ेगा इस question का right answer है option B इससे आयात की मांग बढ़ेगी और नर्यात की मांग में कमी आएगी next है निमलिक्त में से कौन एक पुंजी बाजार सादन नहीं है इस question का right answer है option A Treasury Bill next है Green Banking क्या है इस question का right answer है option C क्रिशी समर्थक पर्यावर्ण पर Bank with Potion next है Micro Smaller Medium Enterprises कैसे वर्गी करिते हैं इस question का right answer है option A अर्जी तलाब के अधार पर next है Treasury Bill है इस question का right answer है option C सरकार की अलपकालिक देयता next है APMC अधिनियम निमलिक्त में से संबंदित है इस question का right answer है option A भारत मेकरिशी विपनन से next है banking शब्दा बली में NPA का अर्थ है इस question का right answer है option B non-performing asset next है भारत में राजकोशिया निती का सुरणिम नियम है इस question का right answer है option B केवल सारवजनिक निवेश के लिए उधार लेना next question है अतरीक्त राजस्वप्राप्त करने के लिए लगाय गया अस्थाई कर क्यलाता है इस question का right answer है option A उपकर next है जब RBI cash reserve अनुपात में ब्रिद्धी की गोशना करता है तो इसका क्या मतलब है इस question का right answer है option B वानिजिक बैंकों के पास उधार देनी के लिए कम पैसा होगा 1991 में भारत में एक आर्थिक संकट आया निमलिक्त में से किसको उसी के कारण के रूप में उधद्रित किया जा सकता है इस question का right answer है option B बाहरी रिण का उचस्तर वाइट लेवल ATM से क्या अभिपराय है इस question का right answer है option C गैर बैंकिंग कंपनियों द्वारा स्थापित ATM एक सबतंतर अर्थ वैवस्ता में मुख्या रूप से आये की ओस मानताएं होती है इस question का right answer है option B निजी संपत्ति और विरासत लगू उधियोग विकास बैंक द्वारा भारत अकांशा कोश एक निदी है इस question का right answer है option A venture capital fund में निवेश करेगा नेक्स्ट है वास्त्विक आये का मतलब है इस question का right answer है option C commodity की मात्रा को मात्रा जो आये से खरिदी जाती है नेक्स्ट है मेंगाई की दर को कम करने के लिए सरकार को चाहिए इस question का right answer है option C आये कर बढ़ाए नेक्स्ट है interpersonal equity का मतलब है इस question का right answer है option A समान उपचार समान क्षित्रों में नेक्स्ट कोशन है भारत पड़े ओनलाइन अभियान के संदर्व में निमलिक कत्रों पर विचार करें नीती आयोग ने ग्रामिन क्षित्रों में ओनलाइन पारिस्थित की तंतर को बढ़ावा देने के लिए यह अभियान शुरू किया है यह अभियान उपलब्द डिजिटल शिक्षा प्लेटफोर्मों जैसे की शगुन स्वयम आदी को भी बढ़ावा देगा उपर दियेगे कत्रों में से कौन सा कत्रन सही है इस कोशन का राइटन सरह है ओप्शन बी केवल दूसरा नेक्स्ट वर्ष दोजर उननिस में नोबल एकॉनमिक्स पुरुसकार प्रोफेसर अभिजीत बनर जी एस्टेर डफलो माइकल क्रेमर को उनके शोध के लिए प्रदान किया गया है इस कोशन का राइटन सरह है ओप्शन बी वैश्विक ग्रीवी को कम करने के लिए उनके प्रियोगात्मक दृष्टि कोण के लिए नई शिक्षानिती 2020 में वर्तमान 10 प्लस 2 परनाली को एक नई पाठ्यक्रम सरंचन द्वारा प्रतिस्थापित किया जाना है ने पाठ्यक्रम की सरंचन की पैचान करें इस कोशन का राइटन सरह है ओप्शन बी फाइब प्लस थ्री प्लस थ्री प्लस फोर डेर टू ड्रीम 2.0 चलेंज एक नवचार प्रदियोगिता है जिसका उदेश्य भारतिया नवचारियों और स्टार्टप्स को बढ़ावा देना है हाल ही में लौंच किया गया है इस कोशन का राइटन सरह है ओप्शन डी रक्षा अनुसंदान और विकास संगठन द्वारा नेक्स्ट एजल जीवन मिशन के संबंद में निमिलिक्त में से कत्रों पर विचार करें इसका उदेशिया दोजार चॉबिस तक सभी गरामिन Taiुन प्रिवारों को सुरक्षित और प्रयाप्त पेज़ल उपलब्द कराना है है इसका लक्षिया दोजार पच्चिस तक भारत की सभी नदियों को जोनना है कौनसा सही है इस कोशन का राइट अंसर है केवल एक इसका उदेश्य दोजर चौबिस तक सभी ग्रामिन प्रिवारों को सुरक्षित और प्रयाप्त पेजल उपलब्द कराना है नेक्स्ट है आयूश संजीवनी एप के संबंद में निमलिक कत्नों पर विचार करें यह COVID-19 की रोक्थाम में आयूश अधिवक्ताओं की सविक्रिती और उप्योग और जनसंख्या के बीच उपायों और इसके प्रभापर डेटा उत्पन करने में मदद करेगा यह आयूश मंत्राल्य और इलेक्रोनिक्स और सुचनप्रद्योगी की मंत्राल्य द्वारा विक्सित किया गया है उपर दियेगे कत्नों में से कौन सा कत्न सही है इस कोशन का राइट अंसर है बोथ वन एंड टू नेक्स कोशन है बारतिया वायू सेना द्वारा शुरू किया गया है इस कोशन का राइट अंसर है ओप्शन ए केबल एक COVID-19 के प्रसार का मुकावला करने के लिए बारतिया शेना द्वारा शुरू किया गया है नेक्स्ट है गोल कारेक्रम के समद्ध में निमलिक कत्रों पर विचार करें जो की हाली में लौच किया गया है इस कारेकरम का उदिश्या दुरस्तर क्षेत्रों में अनसूचित जन जाती की युवाओं को अपने गुरूओं के साथ अपनी अकांक्षाओं, सपनों और प्रतिभा को सांजा करने के लिए डिजिटल प्रेटफॉर्मों का उप्योग करने में सक्षम बनाना है कारेकरम का शुबारंब जन जातीय माबलों के मंत्राले दुवारा गूगल इंडिया के साथ साजेदारी में किया गया था उपरोक्त कत्रों में से कौन सा सही है इस कोशन का राइट अंसर है औप्शन A केवल एक निमलिक कत्रों पर विचार करें PM केर फंड में किया गया योगदान CSR खर्च के रूप में योगय होगा COVID-19 के लिए मुकमत्री रातकोश या राजय रातकोश का योगदान सविकार्या CSR खर्च के रूप में योगय नहीं है उप्रिवक्त कत्रों में से कौन सा सही है इस कोशन का राइट अंसर है Option C बोथ हो 1 और 2 नेक्स्ट है हाली में प्रख्यापित अध्यादेश जो COVID-19 के खिलाफ लन्ने वाले स्वास्तिया पेश्यवरों के खिलाफ हिंसा करने वाले व्यक्तियों को दंडित करना चाहता है कौन सा अधिनियम एक्ट है इस कोशन का राइट अंसर है Option A मा मारी रोग एक्ट 1897 नेक्स्ट कोशन है UNPD के मानव विकास सुचकांग के बारे में निमलिक कत्रों पर विचार करें और इस कोशन का राइट अंसर है Option D सब सही है सतत विकास की अवदारना के बारे में निमलिक कत्रों पर विचार करें इस कोशन का राइट अंसर है Option D सब सही है Next है Global Snow Leopard and Ecosystem Protection Program के बारे में निमलिक कत्रों पर विचार करें और यहां पर इस question का right answer है option D first, second और third next question है विश्व विरासत दिवस 2020 के संबंद में निमलित कत्नों पर विचार करें और यहां पर कत्न क्या दिये गे हैं आप वीडियो को पाउस करके देख सकते हूं और यहां पर इस question का right answer है option C एक और तीन केबल next है विश्व स्वास्ते संबंद संबंद समस्याओं का सामना करना next है इस question का right answer है option A बविश्या में एक मजबूत और लचिला उर्जा प्रनाली बनाना next है विश्व खाद्य प्रुसकार 2020 के संबंद में निमलिक कत्रों पर विचार करें इस question का right answer है option A केवल दो वैश्विक धन रिपोर्ट जारी करने के संदर्म में धन वितरन के बारे में निमलिक कत्रों पर विचार करें और यहाँ पर इस question का right answer है option B केवल दो सई है next question है निमलिक तमें से किस देश ने 2021 से एकल उप्योग वाले प्लास्टिक पर प्रतिबंद लगा दिया है और यहाँ पर इस question का right answer है option B कनाड़ा के द्वारा चाता अंदोलन किस देश से संबंदित है इस question का right answer है option B होंग कॉंग से next है निमलिक तमें से कौन सा सियोजन सही नहीं है और यहाँ पर इस question का right answer है option D next है निमलिक तमें से कौन हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक जील है और यहाँ पर इस question का right answer है option D रेनु का जील सूची 1 और सूची 2 का मिलान करें और निचे दियेगे कोड से सही उतर चुने इस question का right answer है option A और आप यहाँ पर वीडियो को पाउस करके सूची 1 का सूची 2 के साथ मिलान कर सकते हूँ next है चुबा, बुजूंग, सेरिंग, किंगर, निमलिक्त में से किस जन जाती की प्रमपारिक पुश्याक है इस question का right answer है option B next है निमलिक्त में से कौन सा सयोजन सही नहीं है और यहाँ पर निचे सूची 1 दी गई है और सूची 2 दी गई है और यहाँ पर इस question का right answer है option D बिलासपूर में प्रसीद रंग मेल किसने बनवाया था जो बाद में गोविन सागर में डूब गया था इस question का right answer है option D राजा बिजे चंद द्वारा next है सूची 1 का सूची 2 के साथ मिलान करें और आप यहाँ पर इस वीडियो को पाउस करके सूची 1 का सूची 2 के साथ मिलान कर सकते हो और यहाँ पर इसका right answer है option A next question है दान अगे अतीत में निमलिक्त में से किस स्थान का नाम था इस question का right answer है option A मनाली का जैवी खेती को बढ़ावा देने के लिए राज्या में एक योजना शुरू की गई है योजना का नाम बताईए और यहाँ पर इस question का right answer है option A प्राकृति खेती खुशाल किसान next है कौन सी नई योजना HP सरकार द्वारा चेक डेम और तलाबों का निर्मान करके सिंचाई के लिए पानी उपलब्द कराने की द्रिष्टी से शुरू की गई है और यहाँ पर इस question का right answer है option C जल से क्रिशी को बढ़ लिए जना और next है English section और देखिए सी के साथ हम cover कर चुके हैं जिके section के सभी question और दूसरे section के लिए आप डिरेक्टली विजिट कर सकते हो exam elf के official facebook पेज पर और वहाँ से आप full list question paper को download कर सकते हो और सभी के सभी right answer आप देख सकते हो official answer की से आज के इस वीडियो में बस इतना इस वीडियो को अधिक से लाइक और शीर करें thanks for watching